हेलो दोस्तों, how are you. तो ये हैक चाइना कंपनी का emergency light है। ये सोलर सिस्टम है, ऊपर में सोलर प्लेट है और ये भी सोलर सिस्टम है। इसको मैं पहले कंप्लीट किया है, उसका बैटरी Change किया है। इसका भी बैटरी ख़राब है और इसका ये जो स्विच है ये भी प्रॉब्लम है। ये थोड़ा क्या बोलता है वो थोड़ा सा ब्लिंक होता है, तो स्विच में थोड़ा दिक्कत आती है। तो इसका बैटरी तो सेम उसी तरह मैं जो अगले जो वीडियो बनाया उस उसी तरह से ही मैं सेम प्रोसेस में वो बैटरी Change होगा। तो उस इसका स्विच मैं Change करना आप लोगों को दिखाऊंगा। तो आप लोग देखते रहे मेरा जो भी YouTube चैनल है Giri electrical, please like and subscribe करना और नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करके रखना। देखिए मैं अभी स्विच का जो नट था वो खोल लिया। उसके बाद ये जो circuit board में लगा के रखा है उसको मैं निकल रही हूँ। देखिए मैं निकल लिया। देखिए ये जो स्विच है वॉल्यूम की तरह है, ठीक है, इसको Change करना पड़ेगा। ये है, इसका थोड़ा दिक्कत है तो थोड़ा वो प्रॉब्लम हो गया, तो इसीलिए वो जब थोड़ा कांपता है लाइट, ठीक है, इस स्विच की वजह से। तो इसको मैं Change करूँगा। उसको पहले इस स्विच को मुझे सोल्डरिंग की मदद से, आयरन की मदद से, जो सोल्डरिंग आयरन होता है उसकी मदद से Change करना होगा। देखिए मैं पहले इसका ये जो है ये वीक बोलता है, वीक से ये सोल्डर इसमें चिपक लेता है, ठीक है। तो उसके बाद ये सोल्डरिंग वहाँ से क्लियर हो जाएगा, तो उसके बाद वो स्विच खोल के आ जाएगा, ठीक है। तो देख सकते हो, तो मैं इसको मैं खोल लेता हूँ, सोल्डरिंग उठा लेता हूँ। उसका जो स्विच का जो पिन जो है उसका पिन में जो सोल्डर लगा रहता है तो उसको मैं उठा रही हूँ। तो देखिए उसमें लग जाता है जो वीक है मेरे बाएं हाथ में, ठीक है। लेफ्ट लेफ्ट हाथ में जो है वो वीक बोलता है, वीक से, और एक टिपर भी होता है उससे भी उठता है। तो मैं इससे ही काम चला लेता हूँ। वो भी है, वो आईसी उठाने से मदद बहुत अच्छी करता है, वीक से भी ज़्यादा। तो ये थोड़ा बहुत दो तीन को क्या बोलता है, दो तीन पिन है तो स्विच का, तो उसको मैं उठाऊंगा, तो इसीलिए बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, तो इसीलिए इसको ही मैं काम चला ले रही हूँ। तो इस तरह से आप लोग भी सोल्डरिंग उठा लेना, ठीक है। तो मैं जितना जल्दी हो सके मैं इसको फटाफट से मैं सोल्डरिंग निकल लेता हूँ। देखिए मैं को तो निकल लिया। उसके बाद देखिए ये जो स्विच है इस इसको मैं साइड में रख देता हूँ, वो तो खुल गया। उसके बाद नया जो स्विच है उसको मैं लगाऊंगा। तो देख सकते हो ये नया स्विच है। तो इस स्विच को मैं पहले जिस तरह वो बिठाया तो उसका जो छेद होता है उसके अंदर घुसाऊंगा, ठीक है। थोड़ा पिन थोड़ा इधर उधर हो हो रहा है, उसको मैं थोड़ा सा साइज कर लेता हूँ। तो उसके बाद अच्छे से घुसाऊंगा। वो देख सकते हो मैं इस तरह से, आप लोग भी इस तरह से स्विच Change करना, ठीक है। और उसके बाद इसको उसका जो होल है उसको सोल्डरिंग अच्छे से क्लियर करना, नहीं तो इसके अंदर नहीं जाएगा, ठीक है। देखिए मेरा तो चला गया है अभी। उसके बाद इसको अच्छे से बिठाने के बाद इसको मैं फिर से सोल्डर करूँगा अच्छे से। तो आप लोग भी इस तरह से सोल्डरिंग कर दिएगा, देखिए। और इस तरह से जो पिन है और जो नया स्विच का उसमें इस तरह से अच्छे से सोल्डरिंग कीजिए तो अच्छे हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं आएगा। इसका बैटरी ख़राब था और इस स्विच ख़राब था, ठीक है। इसमें 1.65 वोल्ट का एम्पियर का बैटरी लगता है और 4 एम्पियर 4 वोल्ट का बैटरी है, ठीक है। देखिए इसका स्विच में सोल्डरिंग हो गया। उसके बाद ये जो बैटरी है, बैटरी जब स्विच बोर्ड में काम करोगे तो स्विच बैटरी का कनेक्शन आप लोग खोल के ही काम कीजिए, क्योंकि शॉर्ट हो जाएगा तो वो बोर्ड का दूसरा पार्ट जल जाएगा। तो इसीलिए मैं खोल के रखा हूँ, क्योंकि मुझे तो पता था ये कौन सा ख़राब है पार्ट्स, तो उसको मैं ये कर दिया। तो मैं इसको फिर से मैं सोल्डरिंग करता हूँ, देख सकते हो। देखिए जल रही है जब सोल्डरिंग किया तो देखिए कोई ब्लिंक नहीं कर रहा है, स्ट्रिक्टली जल रही है, कोई काँप नहीं रहा है। उस स्विच से थोड़ा सा लाइट थोड़ा ब्लिंक होता था, ठीक है। देखिए इसमें ये ठीक है, वो कोई प्रॉब्लम नहीं है, स्विच वगैरह Change कर दिया हूँ। और आप लोग भी इस तरह से ही Change कीजिएगा। और मेरा जो चैनल है आप लोग सब्सक्राइब और शेयर करना और नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करके रखिए, क्योंकि जब नया नया वीडियो डालूँगा तो आ, आपके पास चला जाएगा। और जिसको मन चाहे आप लोग सब्सक्राइब कर सकते हो और जिसको मन नहीं चाहे तो थोड़ा एक लाइक करके भी जा सकते हो और नहीं जा सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। तो वीडियो पूरी देखना, मत काट के देखना, ठीक है, तो नहीं समझ पाओगे। और कोई भी प्रॉब्लम समझ में प्रॉब्लम आएगा तो आप लोग कमेंट करके पूछिएगा तो मैं रिप्लाई करूँगा, ठीक है। मैं जल्दी जितना जल्दी हो सके मैं रिप्लाई करता हूँ सबको ही। तो अभी जो है ये इसका कंप्लीट हो गया। इसके बाद इसका जो स्विच का जो नट बोल्ट है उसको मैं टाइट करूँगा, ठीक है। <clears throat> देखिए इस तरह से प्लास से मैं टाइट कर देता हूँ इसका। देखिए टाइट हो गया। इसके बाद नॉब लगा लेता हूँ। नॉब का जो एक एरो है उस एरो से ही लगेगा अच्छे से। देखिए ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है, और अच्छे से लग गई। उसके बाद बैटरी को अच्छे से बिठाना है। तो एक बात है, इसमें जो 1.5 वोल्ट का बैटरी था तो उस मॉडल का नई बैटरी मिल रहा था, तो इसमें मैं वन एम्पियर का बैटरी लगाया है फोर वोल्ट का। तो इसमें थोड़ा टाइम बैकअप कम देगा लेकिन चल जाएगा, क्योंकि टू एम्पियर का मिल रहा था लेकिन इसके अंदर कवर में नहीं अटेगा था, इसीलिए मैं थोड़ा छोटा वाला ही लगा दिया, तो कोई दिक्कत नहीं होगा। सिर्फ जो ज़्यादा टाइम नहीं चलेगा, ज़्यादा टाइम मतलब वो वन पॉइंट फाइव एम्पियर में जितना टाइम चलता था उससे थोड़ा सा कम लगेगा, आधा घंटा भी एक घंटा कम चलेगा, क्योंकि एम्पियर कम है तो बैटरी का जो एम्पियर होता है वही मायने रखते हैं कितने टाइम बैकअप देगा कितने टाइम नहीं देगा। तो और बैटरी हो तो एक प्रॉब्लम है, तो ख़राब होगा तो बैकअप भी नहीं देगा, उसका एम्पियर बैठ जाता है तो कम टाइम देता है। तो इसका नट बोल्ट लगा के क्लियर कर दिया, देखिए कोई प्रॉब्लम नहीं है, जल रही है। और ये सोलर सिस्टम भी है, ऊपर में सोलर लगा है, वो आप लोग धूप में रखोगे बा कोई भी लाइट वगैरह में रखोगे तो वो आप लोग सोलर जो स्विच है वो ऑन करोगे तो अच्छा चार्ज होगा और चार्जिंग लाइट भी जलेगा। और आप लोग मेरा जो चैनल है please like and subscribe करना।
ठीक है, और नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस करके रखना। देखिए ये कंप्लीट हो गया और इसका नॉब भी चेंज कर दिया है, ये बहुत ही अच्छी है। और उसका पहले एक वीडियो है इसके पहले, तो उसमें बैटरी कैसा चेंज करता है उसको मैं वीडियो में दिखाया। और आप लोग इसमें स्विच चेंज करना मैं आप लोगों को सिखाया। नेक्स्ट टाइम और भी काम जब आएगा थोड़ा डिफ़िकल्ट तो दिखाऊंगा वीडियो में। तो टाटा।